तो कल का जो सेशन था उसमें उसमें हमने पढ़ा था फाइटोपैथोलॉजी के बारे में, सिम्टम के बारे में, डिजीज के बारे में, हेल्दी प्लांट के बारे में, फिजियोलॉजिकल फंक्शंस के बारे में। I hope कल का सेशन आपको अच्छे से समझ आया होगा। तो इसीलिए आज के जो लेक्चर में सबसे पहले हमने कल का जो सेक्शन था उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस रखे हुए हैं। तो चलिए सबसे पहले क्विज सेक्शन स्टार्ट करते हैं, उसके बाद में हम जो नया आज का टॉपिक है उसको पढ़ेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है the external and internal reactions और alteration of a plant as a result of a disease is called. पहला ऑप्शन है साइन, दूसरा ऑप्शन है सिम्टम, तीसरा है सिंड्रोम और चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट्स में बताना है कि जो आपके एक्सटर्नल या फिर इंटरनल चेंजेस होते हैं किसी भी प्लांट में ड्यू टू डिजीज, उसको हम क्या बोलते हैं? साइन, सिम्टम, सिंड्रोम या फिर ऑल ऑफ these. कल ही हमने इसके बारे में पढ़ा था, तो चलिए आप अभी कमेंट्स कर सकते हैं और मैं आपके आंसर्स देख लेती हूँ। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आंसर किया है सिम्टम और उसमें से एक आंसर आया है साइन। तो अब मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सिम्टम। क्यों साइन क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि हमने कल ही डिस्कस किया था कि जब भी कोई पैथोजन, उसका पार्ट या प्रोपेग्यूल या फिर कोई भी स्पोर प्रेजेंट होगा जो हमें फिजिकल एविडेंस दे कि पैथोजन वहां पे प्रेजेंट है, तो उसको हम क्या बोल देते हैं? साइन बोल देते हैं। अदरवाइज जो इंटरनल और जो भी एक्सटर्नल रिएक्शंस हैं उसको हमेशा हम सिम्टम बोलेंगे। चलिए बहुत अच्छा, सबने करेक्ट आंसर दिया है ऑलमोस्ट। चलिए अब दूसरे क्वेश्चन पे मूव करते हैं। तो हमारा दूसरा क्वेश्चन है नॉन इन्फेक्शियस और non parasitic disease, they are cause due to, और आपके पास ऑप्शंस हैं biotic agents, abiotic agents, mesobiotic agents या फिर नन ऑफ these. तो आपको इसमें बताना है कि जो नॉन इन्फेक्शियस डिजीज हैं, जिसको हम नॉन पैरासिटिक डिजीज भी बोलते हैं, वो किसकी वजह से होती है? लिविंग एजेंट की वजह से होती है जिसको हम बायोटिक एजेंट्स बोलते हैं, या फिर नॉन लिविंग एजेंट्स की वजह से होती है जिसको हम एबायोटिक एजेंट्स बोलते हैं, या फिर मीजोबायोटिक एजेंट्स की वजह से होती है जो बीच के हैं, ना लिविंग है ना नॉन लिविंग है। तो आपको इसका आंसर बताना है। चलिए पहले आपका आंसर चेक कर लेती हूं मैं।
बहुत सारे लोगों ने बी ऑप्शन सेलेक्ट किया है, एबायोटिक एजेंट्स। तो ये आंसर आपका बिल्कुल सही है, क्योंकि जो नॉन इन्फेक्शियस डिजीज हैं वो किसकी वजह से होती हैं, हमने कल ही पढ़ा था, नॉन लिविंग एजेंट्स की वजह से होती हैं। तो इसका जो आंसर रहेगा वो एबायोटिक एजेंट्स रहेगा, मीजोबायोटिक नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो मीजोबायोटिक है उसको ना आप लिविंग में कंसीडर करते हैं ना नॉन लिविंग में कंसीडर करते हैं, इसीलिए जो इसका करेक्ट आंसर है वो क्या है, एबायोटिक एजेंट्स है। चलिए बहुत अच्छा, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। To study the interaction between the plant and the pathogen. अब जब हम प्लांट और पैथोजन के बीच की इंटरेक्शन को स्टडी करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? तो आपके पास में ऑप्शंस हैं एपिडेमियोलॉजी, पैथोजेनेसिस, इटियोलॉजी या फिर मैनेजमेंट। अब आपको इसमें बताना है कि प्लांट और पैथोजन के बीच की इंटरेक्शन को क्या बोला जाता है। चलिए इसके कमेंट्स देख लेते हैं। बहुत सारे लोगों ने ए और बी आंसर किया है, तो इसका करेक्ट आंसर अब क्या होगा? कल ही हमने पढ़ा था कि जो इंटरेक्शन है प्लांट्स और पैथोजन के बीच की, उसको हम क्या बोलते हैं, एपिडेमियोलॉजी। इसका आंसर पैथोजेनेसिस नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि पैथोजेनेसिस तो मैकेनिज्म था, जो डिजीज डेवलपमेंट का मैकेनिज्म था उसको हम पैथोजेनेसिस बोलते थे, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, एपिडेमियोलॉजी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं हम इसके बाद में। तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? Direct losses does not include yield loss, human health hazard, post harvest losses या फिर कॉस्ट ऑफ पेस्टिसाइड्स। तो इसका आपको आंसर बताना है कि डायरेक्ट लॉसेस में क्या नहीं आता। तो मतलब कि इन्होंने इनडायरेक्टली क्या पूछा है कि इनमें से इनडायरेक्ट लॉस कौन सा है। चलिए आपके आंसर्स देख लेते हैं हम, किसका क्या आंसर होगा कि आपके इसमें से डायरेक्ट लॉस में कौन सा नहीं आता या फिर इनडायरेक्ट लॉस में कौन आता है। ठीक है, आपका आंसर है इसका कॉस्ट ऑफ पेस्टिसाइड्स। अब हमने कल ही पढ़ा था कि दो टाइप के लॉसेस होते हैं, डायरेक्ट लॉसेस होते हैं और इनडायरेक्ट लॉसेस होते हैं। तो डायरेक्ट लॉसेस में हमें डायरेक्ट लॉस होता है, जैसे यील्ड कम हो गई या फिर ह्यूमन हेल्थ के फैक्टर्स का लॉस हो गया या फिर पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस हो गए। पर जो इनडायरेक्ट लॉसेस हैं उसमें क्या होगा, हमारे इनडायरेक्टली पैसे लगेंगे, जैसे कि पेस्टिसाइड की कॉस्ट है या फिर स्प्रेयर खरीदने के लिए कॉस्ट है। तो इसलिए जो डायरेक्ट लॉसेस हैं उसमें आपके कॉस्ट ऑफ पेस्टिसाइड नहीं आता, वो किस में आता है, इनडायरेक्ट लॉसेस में आता है। क्लियरली लिखा है कि direct losses does not include, कि क्या नहीं आएगा। तो उसका आंसर क्या था हमारा, कॉस्ट ऑफ पेस्टिसाइड्स।
अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है total annual losses estimated world wide. आपके कितने लॉसेस होते हैं वर्ल्ड वाइड, क्या एस्टिमेट है उसका? तो ऑप्शंस दिए गए हैं 32.5%, 34.5%, 36.5% एंड 38.5%। टोटल लॉसेस पूछे गए हैं यहाँ पे, चाहे वो इंसेक्ट है, डिजीज है और वीड्स हैं, उसके टोटल लॉसेस पूछे गए हैं कि कितने हैं एस्टिमेटेड। चलिए अब आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए, फिर मैं चेक करती हूँ। ओके, तो बहुत सारे लोगों ने इसका करेक्ट आंसर दिया है, दैट इज 36.5। आपको हमेशा वैल्यूज याद रखनी है नंबर्स, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन होता है कि 34 था, 32 था, 36 था। तो इसका जो आंसर है वो है 36.5%। बहुत सारे लोगों ने इसका करेक्ट आंसर दिया है। तो ये था हमारा आज का क्विज सेक्शन, जिसमें हमने डिस्कस किए क्वेश्चंस जो हमने कल लेक्चर पढ़ा था। अब आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Classification of Plant Disease। कल भी हमने ये डिस्कस किया था कुछ कुछ बेसिस पे, तो आपको एक बार फिर से रिकॉल करवा देती हूँ कि कौन-कौन बेसिस पे हमने क्लासिफाई की थी और क्या-क्या पढ़ा था। उसके बाद में हम आज का टॉपिक जो नए वाली चीजें हैं उनको पढ़ेंगे। पहले पुरानी चीजों को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला कॉज था based on cause of disease. क्या बेसिस था कि किस वजह से डिजीज हो रही है। दो टाइप्स पढ़े थे, इन्फेक्शियस या फिर नॉन इन्फेक्शियस। इन्फेक्शियस जिसको हम पैरासिटिक डिजीज बोलते हैं, नॉन इन्फेक्शियस जिसको नॉन पैरासिटिक डिजीज बोलते हैं। तो जो हमारी इन्फेक्शियस डिजीज हैं वो किस वजह से होती हैं? बायोटिक एजेंट्स की वजह से होती हैं या फिर मीजोबायोटिक एजेंट्स की वजह से होती हैं, ये हमने पढ़ा था। और जो आपकी नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है वो किसकी वजह से होती हैं? एबायोटिक फैक्टर की वजह से होती हैं, नॉन लिविंग फैक्टर्स की वजह से होती हैं। और उसको हम और क्या बोलते हैं? डिसऑर्डर। ये हमने कल पढ़ा था। फिर हमने क्या पढ़ा था कि जो इन्फेक्शियस डिजीज हैं उसको आगे कैटेगराइज किया गया है एपिडेमिक में, एंडेमिक में, स्पोरेडिक में और पेंडेमिक में। तो एपिडेमिक क्या थी? बहुत बड़े एरिया पे आएगी और सीवियर फॉर्म में आएगी, है ना। आपको थोड़ा अब याद आ रहा होगा कि कल हमने पढ़ा था। दूसरी चीज पढ़ी थी स्पोरेडिक, जो इरेगुलर इंटरवल्स पे आएगी और लोकेशंस पे आएगी। तीसरा हमने पढ़ा था एंडेमिक। एंडेमिक एक पर्टिकुलर लोकेलिटी में आ रही थी, मॉडरेट से सीवियर फॉर्म में। उसके बाद में हमने पढ़ा था पेंडेमिक, जो क्या है आपके पूरे वर्ल्ड में या कॉन्टिनेंट में या फिर पूरे कंट्री में आ रही है। कई जगह पे एपिडेमिक हो सकती है और कई जगह पे एंडेमिक हो सकती है। ये आपको याद होगा कि हमने पढ़ा था, है ना।
इसके बाद में हमने दूसरी चीज क्या पढ़ी थी, based on spread on plant body. तो आपको याद होगा हमने दो चीजें डिस्कस की थी, लोकलाइज्ड एंड सिस्टेमिक। तो लोकलाइज्ड क्या था, जब भी आपकी डिजीज किसी पर्टिकुलर एक या दो प्लांट ऑर्गन्स में होगी तो उसको हम लोकलाइज्ड बोल देते थे। और सिस्टेमिक क्या था कि जब आपकी डिजीज पूरे के पूरे प्लांट में विद इन द सिस्टम होगी। क्यों होगी? क्योंकि जो पैथोजन है वो मूव करेगा विद इन द सिस्टम, पूरे सिस्टम में, तो उसको हम क्या बोल देते थे, सिस्टेमिक बोल देते थे। तीसरा जो मैंने आपको कल बोला था कि बेस्ड ऑन सिम्टम प्रोड्यूस, जिसमें हमने पढ़ा था rust, smut, wilt, rots, canker, anthracnose, mosaic, mottle, ये सारे के सारे किसमें आते हैं, बेस्ड ऑन सिम्टम प्रोड्यूस। और ये क्लासिफिकेशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है। क्यों? क्योंकि ये जितनी भी टर्मिनोलॉजी है, ये जितने भी वर्ड्स हैं, ये पूरी पैथो में यूज होते हैं। आप किसी भी टाइप की डिजीज पढ़ लीजिए, उसमें लिखा होगा लूज स्मट ऑफ व्हीट, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इस वर्ड का क्या मतलब है। अगर लिखा है ब्लैक रस्ट ऑफ व्हीट, तो रस्ट का क्या मतलब है। जब तक आपको ये चीजें क्लियर नहीं होंगी तब तक आपको अगली पैथो समझ में नहीं आएगी। मान लीजिए कई जगह पे लिखा होता है बैक्टीरियल कैंकर, तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि कैंकर वर्ड क्या है, या फिर एंथ्राक्नोज लिखा है तो एंथ्राक्नोज क्या है। इसीलिए ये क्लासिफिकेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है। इसके ऊपर अभी हम आएँगे थोड़ी देर में, पहले पिछला देख लेते हैं कि हमने उसके अलावा क्या पढ़ा था। उसके बाद में हमने based on host plant affected पढ़ा था, जिसमें हमने क्या किया था, जिस चीज का है वो मान लीजिए सीरियल्स का है तो डिजीजेस ऑफ सीरियल्स, फ्रूट की है तो फ्रूट डिजीज, वेजिटेबल की है तो वेजिटेबल डिजीज पढ़ा था। इसके बाद में हमने पढ़ा था based on perpetuation and survival of the pathogen, कि वो कैसे रह रहा है और कैसे सर्वाइव कर रहा है, कैसे अकर कर रहा है बार बार। तो उसमें था सीड, सॉइल एंड एयर। तो सीड बॉर्न पढ़ी थी हमने डिजीज, सॉइल बॉर्न पढ़ी थी और एयर बॉर्न पढ़ी थी। तो ये था जो हमने कल पढ़ा था। आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी डिस्कस करने वाले हैं और बेस्ड ऑन सिम्टम प्रोड्यूस चीजों को डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ तक आपको सब चीजें क्लियर हैं, आई होप सो। अगर नहीं भी होंगी तो लास्ट में हम डाउट्स क्लियर करेंगे, वहां पे चीजों को क्लियर कर लेंगे, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ आया कि कल तक हमने क्या पढ़ा था और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए अगर आपको यहाँ तक अभी समझ आया है, ठीक है। तो अभी हम इसके बाद में फिर डिस्कस करेंगे कि बेस्ड ऑन सिम्टम प्रोड्यूस कौन-कौन से टाइप के सिम्टम्स हैं और कैसे कैसे हम उनको पढ़ते हैं, क्या-क्या उनका मतलब होता है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि थ्रू आउट ये यूज होने वाला है। चलिए ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक।
सबसे पहले है symptoms due to characters and appearance of visible pathogens और their structures and organs. यहाँ पे लिखा गया है, तो इसका क्या मतलब है इस लाइन का कि हम सिम्टम और साइन दोनों चीजें पढ़ रहे हैं इसमें, कि सिम्टम भी हो सकते हैं, साइन भी हो सकते हैं। इसमें हम ये भी चीजें देखेंगे कि कौन-कौन सी टाइप की चीजें हमें देखने को मिल रही हैं पैथोजन की, तो बेस्ड ऑन that ये Classification है। चलिए सबसे पहले है मिल्ड्यू। तो मिल्ड्यू क्या होता है? मिल्ड्यू में जो पैथोजन है उसके ग्रोथ हमें देखने को मिलती है। अब कौन-कौन से कलर की ग्रोथ हो सकती है? ग्रे, ब्राउन, पर्पल, व्हाइट। ये सिंपल सी डेफिनेशन है मिल्ड्यू की कि जब भी आपको पैथोजन की ग्रोथ देखने को मिलेगी, चाहे ग्रे है, ब्राउन है, पर्पल है, व्हाइट है, उसको हम क्या बोल देते हैं? मिल्ड्यू बोल देते हैं। मिल्ड्यू की डेफिनेशन अच्छे से समझ में आ गई कि ग्रोथ को हम मिल्ड्यू बोल रहे हैं, चाहे कोई भी कलर है, ठीक है। अब ये जो मिल्ड्यू है ये दो टाइप का होता है, downy mildew and powdery mildew. आपने बहुत सारी डिजीज में पढ़ा होगा पाउडरी मिल्ड्यू का नाम और डाउनी मिल्ड्यू का नाम। मिल्ड्यू का मतलब आपको समझ में आ गया। अब समझते हैं कि इसके साथ में डाउनी वर्ड क्यों जुड़ा हुआ है और पाउडरी वर्ड क्यों जुड़ा हुआ है। चलिए सबसे पहले हम शुरू करेंगे डाउनी मिल्ड्यू के साथ में। आप स्लाइड में इसके सिम्टम देख लीजिए। सबसे पहले आपको येलोइश से सिम्टम दिखाई दे रहे होंगे, ऊपर वाला जो लीफ का सरफेस है। अब पढ़ते हैं कि डाउनी मिल्ड्यू क्या है। सबसे पहले क्या होता है, जो डाउनी मिल्ड्यू है उसमें लीव्स के नीचे वाले सरफेस पे क्या होगा, कॉटनी ग्रोथ आपको देखने में मिलेगी। और कैसी होगी वो, टेंगल्ड होगी। टेंगल्ड का क्या मतलब होता है, उलझी हुई होगी वो। तो जो आपका डाउनी मिल्ड्यू है उसमें आपको लीव्स के नीचे वाले सरफेस पे कॉटनी ग्रोथ देखने को मिलती है जो टेंगल्ड होती है। और कैसी होगी, सुपरफिशियल होगी। सुपरफिशियल वर्ड का क्या मतलब होता है, ऊपरी होगी, ऊपर के ऊपर ऊपर से होगी वो, ठीक है। तो जो सुपरफिशियल ग्रोथ है, उलझी हुई टेंगल्ड कॉटनी ग्रोथ है, वो डाउनी मिल्ड्यू में देखने को मिलती है। अब इसको डाउनी क्यों बोला गया, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जो आपके बर्ड हैं, आपने बर्ड्स देखे होंगे, जो आपके पंछी होते हैं, जो उनके डाउनी फेदर्स होते हैं, जो नीचे वाले पंख होते हैं, वो उसकी स्किन के साथ में बिल्कुल जुड़े होते हैं, तो वो बिल्कुल टाइट जुड़े होते हैं स्किन के साथ में, इसीलिए इसको डाउनी मिल्ड्यू बोला गया, ठीक है। तो ये भी फंगस क्या है, जो आपकी लीव है उसके निचले वाले पोर्शन में बिल्कुल टाइटली जुड़ा होता है, इसीलिए इसको डाउनी मिल्ड्यू बोला जाता है।
आपको समझ में आई ये चीज कि डाउनी मिल्ड्यू क्यों बोला जाता है? क्यों बोला जाता है? क्योंकि जो बर्ड है उसके जो डाउनी फेदर्स हैं वो बिल्कुल उसकी जो स्किन है उसके साथ में जुड़े होते हैं, और वैसे ये फंगस जो आपकी लीव्स की निचली साइड है उसमें बिल्कुल जुड़ा होता है। और जो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड है, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड कौन सी हुई? जो ऊपर वाली लीफ की साइड है, वहां पे क्या होगा, आपको इस तरह से पेल येलो सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो ये है आपका डाउनी मिल्ड्यू। डाउनी मिल्ड्यू आपको समझ में आ गया तो आप मुझे बता दीजिए, ये स्लाइड आपको अगर क्लियर हो गई तभी हम पाउडरी मिल्ड्यू की तरफ चलेंगे, क्योंकि जो डाउनी मिल्ड्यू है सबसे पहले हम वो क्लियर करेंगे फिर ही आगे चलेंगे। चलिए आपको समझ में आ गया, नेक्स्ट चलते हैं पाउडरी मिल्ड्यू की तरफ। अब देखो यहाँ लिखा है मिल्ड्यू, मिल्ड्यू तो हमने क्लियर कर लिया कि क्या है। अब यहाँ लिखा है पाउडरी, तो नाम से क्या पता चल रहा है कि पाउडर जैसा होगा। तो पाउडरी मिल्ड्यू में क्या होता है, जो लीव्स होती हैं उसके ऊपर आपको ऐश लाइक अपीयरेंस दिखती है। ऐश लाइक मतलब कि राख की तरह डस्टी अपीयरेंस आपको दिखेगी, और ये कैसी होगी, सुपरफिशियल ग्रोथ होगी। सुपरफिशियल क्यों बोला गया है, क्योंकि जैसे आप हाथ लगाएंगे तो झड़ जाएगा लीफ से, ऊपर ऊपर से होगा और हाथ लगाते ही वो झड़ जाएगा, इसीलिए इसको सुपरफिशियल ग्रोथ बोला गया है। और कैसी होगी ये, पाउडर लाइक ग्रोथ होगी, और बाद में वहां पे बहुत सारे स्पॉट्स आ जाएंगे। तो मेन चीज क्या है पाउडरी मिल्ड्यू में कि ऐश लाइक पाउडरी ग्रोथ देखने को मिलती है हमें। कई बार अब पाउडरी मिल्ड्यू में क्या होता है, ब्लैक कलर की छोटी-छोटी बॉडीज देखने को मिलती हैं, फ्रूटिंग बॉडीज देखने को मिलती हैं फंजाई की, जिसको हम बोलते हैं क्लिस्टोथीशिया। अब ये क्लिस्टोथीशिया क्या होते हैं ये चीज हम बाद में डिस्कस करेंगे जब अगले लेक्चर्स पढ़ेंगे। अभी के लिए आपको सिर्फ ये याद रखना है कि पाउडरी मिल्ड्यू क्या है और उसमें क्या बनते हैं। तो पाउडरी मिल्ड्यू क्या है, आपकी सुपरफिशियल ग्रोथ है और वो कैसी है, ऐश लाइक है, डस्टी है, और उसमें क्या बनते हैं, क्लिस्टोथीशिया बनते हैं। तो ये चीज आपको समझ में आ गई, ये चीज क्लियर होगी कि पाउडरी मिल्ड्यू क्या है। फिर हम अब आगे मूव करते हैं अगले सिम्टम में। तो आप बता दीजिए कि आपको पाउडरी मिल्ड्यू समझ में आ गया। चलिए तो इसके बाद में अब हम नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। यहां पे आप सबसे पहले एक फोटो देख लीजिए जहां पे पाउडरी मिल्ड्यू के सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं। यहां पे आपको पाउडरी ग्रोथ दिखाई दे रही है लीव्स के ऊपर, तो ये किस चीज के सिम्टम्स हैं, पाउडरी मिल्ड्यू के सिम्टम्स हैं। इसके बाद में जो नेक्स्ट है वो है रस्ट। अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे, रस्ट के बारे में पढ़ेंगे कि रस्ट क्या होते हैं। तो रस्ट क्या करते हैं, रस्टी सिम्टम्स बनाते हैं। अब ये रस्टी सिम्टम्स क्या होते हैं इसके बारे में हमें जानना है कि कैसे तरह के इसमें पस्ट्यूल्स बनते होंगे। पस्ट्यूल्स क्या होता है, पिंपल लाइक स्ट्रक्चर। पस्ट्यूल का क्या मतलब है, पिंपल के जैसे स्ट्रक्चर।
तो रस्ट के सिम्टम आपको कैसे देखने में मिलते हैं? छोटे से पस्ट्यूल, मतलब कि pimple like structure, blister like मतलब कि छालों की तरह, elevations on the epidermis of spores usually breaking through the host epidermis. इसका मतलब क्या है कि जो आपको रस्ट के सिम्टम देखने को मिलेंगे वो छोटे-छोटे दानों की तरह आपको देखने को मिलेंगे जो आपकी एपिडर्मिस है। एपिडर्मिस क्या हुआ? होस्ट की सबसे जो ऊपर वाली लेयर है, सबसे बाहर वाली लेयर है, वहां पे आपको छालों की तरह सिम्टम देखने को मिलेंगे। अब इसका कलर कैसा हो सकता है और ये किस टाइप के हो सकते हैं? डस्टी हो सकते हैं, मतलब कि पाउडरी जैसे हो सकते हैं, कॉम्पैक्ट हो सकते हैं, मतलब इकट्ठे हो सकते हैं, और रेड, ब्राउन, येलो या ब्लैक कलर के हो सकते हैं। तो रस्ट के सिम्टम जब भी आएंगे तो कैसे आएंगे? आप बोल सकते हो कि इसमें पिंपल लाइक स्ट्रक्चर बनते हैं, पस्ट्यूल्स जिसके लिए टेक्निकल वर्ड है। तो जो पस्ट्यूल्स बनेंगे वो कैसे बनेंगे आपके? ब्लैक, ब्राउन आपके या फिर येलो कलर के पस्ट्यूल्स बनेंगे, रेड कलर के, डस्टी हो सकते हैं या कॉम्पैक्ट हो सकते हैं। अब ये जो कलर आ रहा है, रेड आ रहा है, ब्राउन आ रहा है, येलो आ रहा है या फिर ब्लैक आ रहा है, ये किस वजह से आ रहा है? तो जो भी आपके स्पोर्स का कलर होगा फंगस के, वही कलर आपको रस्ट में देखने को मिलेगा। अगर फंगस के स्पोर्स का कलर ब्लैक होगा तो आपको ये जो आपको पस्ट्यूल्स दिखेंगे उसी कलर के दिखेंगे, ब्लैक कलर के दिखेंगे। तो ये हमारी रस्ट के बारे में हमने पढ़ा। I hope rust आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट है हमारे पास, पहले इसकी फोटोज देख लीजिए कि रस्ट के सिम्टम कैसे हैं, किस तरह के सिम्टम आपको रस्ट में दिखाई देते हैं। तो इस फोटो से अब आपको क्लियर हो गया होगा कि जो एपिडर्मिस है, जो ऊपर वाली लेयर है, वहां पे आपको इस तरह के पस्ट्यूल्स, ऊपर को उभरे हुए पिंपल देखने को मिलेंगे। ये है आपका रस्ट। चलिए अब इसके बाद में हम शुरू करते हैं स्मट। अब हमने डाउनी मिल्ड्यू पढ़ लिया, पाउडरी मिल्ड्यू पढ़ लिया, रस्ट पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे स्मट कि स्मट क्या होता है। तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि स्मट का मतलब क्या है, चारकोल लाइक पाउडर। तो स्मट में क्या होता है, जो भी आपका अफेक्टेड पोर्शन है वहां पे आपको क्या दिखेगा, ब्लैक या फिर पर्पल ब्लैक कलर की ग्रोथ दिखेगी। ये ओपन हो सकता है, क्लोज्ड हो सकता है। तो जो आपको स्पोर्स हैं, या तो वो आपको पाउडरी फॉर्म में दिखेंगे या फिर क्या होगा, आपको क्लोज्ड दिखेंगे, कवर्ड दिखेंगे। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज बनती है कि जो आपके क्लोज्ड स्मट है उसको हम क्या बोलते हैं, तो क्लोज स्मट को हम बोलते हैं बंट।
क्लो स्मट को बंट बोला जाता है। तो ये हमने अभी पढ़ा downy mildew, powdery mildew, rust और स्मट। चलिए अब आपसे सबसे पहले कुछ क्वेश्चंस पूछ लिए जाएं, उसके बाद ही हम आगे के सिम्टम्स पढ़ेंगे। सबसे पहले आप मुझे बताएंगे कि पाउडरी मिल्ड्यू का सबसे प्रोमिनेंट सिम्टम क्या है, मतलब पाउडरी मिल्ड्यू का एक करेक्टरिस्टिक सिम्टम क्या है, कैसे पता चलता है कि ये डिजीज पाउडरी मिल्ड्यू है, क्या देखने में उसमें मिलता है। तो अब आप मुझे इसके बारे में बताएंगे, पाउडरी मिल्ड्यू के बारे में कमेंट सेक्शन में, उसके बाद ही हम आगे चलेंगे। पहले ये वाले क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे, उसके बाद में ही आगे पढ़ेंगे कि पाउडरी मिल्ड्यू में आपको क्या देखने में मिलता है, सबसे प्रोमिनेंट सिम्टम्स क्या हैं, पाउडरी मिल्ड्यू में आपको क्या देखने में मिलता है। ठीक है, अभी आपके बहुत सब लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, इनको मैं थोड़ा सा देख लेती हूँ। ठीक है, तो पाउडरी मिल्ड्यू में बेसिकली क्या होता है, ऐश लाइक पाउडरी अपीयरेंस आपको देखने में मिलती है। ठीक है, जो भी लीव्स के सरफेस है उस पर आपको क्या, जो भी आपके प्लांट पार्ट्स हैं उस पर आपको ऐश लाइक जो है अपीयरेंस दिखेगी, पाउडर जैसा दिखेगा, और वो क्या होगा, सुपरफिशियल होगा। ग्रोथ ऑफ फंगस है वो पर कैसा है, सुपरफिशियल है, ऊपर ऊपर से है, तो वो पाउडरी मिल्ड्यू है। दूसरी चीज, पाउडरी मिल्ड्यू में कौन सी एक मैंने आपको स्ट्रक्चर बताई, कौन सी फ्रूटिंग बॉडी बनाई बताई जो बनती है। पाउडरी मिल्ड्यू में कौन सी फ्रूटिंग बॉडी बनती है उसका नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। जब हम इन क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद ही हम अगले वाले टॉपिक पे चलेंगे। पाउडरी मिल्ड्यू में कौन सी ऐसी फ्रूटिंग बॉडी है जो बनती है, इस चीज का आपको बताना है, उसके बाद में हम नेक्स्ट पढ़ेंगे। अभी मैंने आपको बताया था कि क्या होता है पाउडरी मिल्ड्यू और क्या स्ट्रक्चर उसमें बनता है। चलिए ठीक है, पाउडरी मिल्ड्यू में क्या बनता है, क्लिस्टोथीशिया। ये हमने अभी पढ़ा था कि जो आपकी fruiting body of the fungus है वो क्या है, क्लिस्टोथीशिया है, जिसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। अभी हम नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। डाउनी मिल्ड्यू हमने कवर कर लिया, पाउडरी मिल्ड्यू कवर कर लिया, रस्ट कवर कर लिया और स्मट पढ़ लिया। चलिए अब अगला पढ़ते हैं, पर उससे पहले आपको स्मट के सिम्टम दिखा देती हूँ। इस तरह से स्मट के आपको सिम्टम दिखते हैं, इस तरह से आपको ग्रोथ दिखेगी। ये है स्मट के सिम्टम्स। अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे व्हाइट ब्लिस्टर, कि व्हाइट ब्लिस्टर क्या होता है। तो सबसे पहली चीज कि व्हाइट ब्लिस्टर को व्हाइट रस्ट भी बोला जाता है।
व्हाइट ब्लिस्टर को व्हाइट रस्ट भी बोला जाता है। अब इसमें क्या होता है कि आपके ब्लिस्टर लाइक छालों की तरह व्हाइट कलर के पश्यूल देखने में मिलते हैं। पश्यूल का क्या मतलब बताया था मैंने? पिंपल लाइक स्ट्रक्चर, आपके दानों की तरह स्ट्रक्चर दिखेंगे लीव्स के ऊपर या फिर बाकी आपके प्लांट पार्ट्स पे, और उससे क्या होगा, व्हाइट कलर के स्पोर्स पाउडरी सा मांस आपको देखने में मिलेगा, तो उसको हम व्हाइट ब्लिस्टर बोलते हैं। अब ये जो व्हाइट ब्लिस्टर है इसको कई बार बोल देते हैं व्हाइट रस्ट, पर आपको एक चीज याद रखनी है कि इसमें और इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, मतलब कि व्हाइट ब्लिस्टर ट्रू रस्ट नहीं है। कभी भी आपको कोई पूछे कि जो व्हाइट ब्लिस्टर है वो ट्रू रस्ट है, तो नहीं, जो व्हाइट ब्लिस्टर है वो ट्रू रस्ट आपका नहीं है। क्यों नहीं है वो हम बाद में पढ़ेंगे, अभी सिर्फ हम बेसिक सा पढ़ रहे हैं। तो अभी के लिए आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि व्हाइट ब्लिस्टर आपके ट्रू रस्ट नहीं है, जबकि उसको हम व्हाइट रस्ट बोल देते हैं। तो व्हाइट ब्लिस्टर में क्या है कि जो आपके व्हाइट कलर के आपको पस्ट्यूल्स देखने में मिलते हैं लीव्स पे या फिर अदर जो आपके प्लांट पार्ट्स हैं उसके ऊपर, और उससे क्या होगा, आपका पाउडरी सा मांस दिखेगा, तो उसको हमने बोल दिया व्हाइट ब्लिस्टर या फिर व्हाइट रस्ट। पर ये आपके जो हैं ट्रू रस्ट नहीं होते हैं। चलिए अब व्हाइट ब्लिस्टर के सिम्टम देख लेते हैं। इस फोटो में आप देख सकते हैं ये जो सिम्टम है ये आपके व्हाइट ब्लिस्टर के सिम्टम है या फिर जिसको व्हाइट रस्ट भी बोला जाता है। अब इसके बाद में अब हम पढ़ेंगे कि ब्लॉच क्या होता है। तो ब्लॉच को अगर मैं आपको बताऊं तो हिंदी में ब्लॉच को क्या बोला जाता है, धब्बा। तो कोई भी धब्बा उसको क्या बोला जाता है, ब्लॉच बोला जाता है। अब इसमें क्या होगा, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हैं, ये एप्पल की फोटो है, इसमें आपको एक ग्रोथ सी दिखाई दे रही है। तो इसमें क्या होगा कि आपको सुपरफिशियल ग्रोथ देखने को मिलेगी। सुपरफिशियल का फिर से आपको मैंने पहले भी मतलब बताया था कि क्या होता है कि ऊपर ऊपर की ग्रोथ, सुपरफिशियल ग्रोथ देखने को मिलेगी, और इसमें ऐसा लगेगा जैसे एक धब्बा सा पड़ गया है, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया है, ब्लॉच रखा गया है। कि जब भी आपको सुपरफिशियल ग्रोथ दिखेगी फंगस की तो उसको हम क्या बोल देंगे, ब्लॉच बोल देंगे। एग्जाम्पल क्या है इसका, सूटी ब्लॉच ऑफ एप्पल। इसके बाद में है ब्लॉच, हम कैसे बताते हैं कि लीव्स में कैसा ब्लॉच है। तो ब्लॉच क्या होता है, जब भी आपको इरेगुलर स्पॉट देखने को मिलेंगे। इरेगुलर मतलब कि उसका कोई भी डेफिनेट मार्जिन नहीं होगा, उसका कोई पर्टिकुलर मार्जिन नहीं होगा। तो जब भी आपको ऐसे स्पॉट्स या फिर ऐसे लीजन्स देखने को मिलेंगे शूट्स के ऊपर या स्टेम के ऊपर या फिर लीव्स के ऊपर, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, ब्लॉच बोल देते हैं। आप यहाँ पे फोटोज में देख सकते हैं कि लीव्स के ऊपर इरेगुलर मार्जिन्स हैं, तो इसको हम क्या बोल देंगे, ब्लॉच बोल देंगे।
इसके बाद में है एक्सुडेशंस। तो अब जो आपकी एक्सुडेशंस हैं उसका मतलब क्या होता है कि गम लाइक मटेरियल सिक्रीट हो रहा है, मतलब कि गमी सा स्टिकी सा मटेरियल जब सिक्रीट हो रहा है तो उसको हम क्या बोल देते हैं, एक्सुडेशंस बोल देते हैं। फंजाई की वजह से हो सकता है या बैक्टीरिया की वजह से हो सकता है। अब एक्सुडेशन का एक और नाम है गमोसिस। जब भी आपका गम लाइक मटेरियल सिक्रीट होगा तो उस केस में क्या बोलेंगे, गमोसिस। और अगर आपका गम लाइक मटेरियल नहीं प्रेजेंट है, अगर आपका जो स्टिकी सा सब्सटेंस है वो नहीं है वहां पे, तो उस केस में एक्सुडेशंस को हम क्या बोल देते हैं, ब्लीडिंग। उस केस में सिम्टम को ब्लीडिंग बोलते हैं। तो एक्सुडेशन में जब भी गम लाइक मटेरियल प्रेजेंट होगा तो उसको गमोसिस बोलते हैं। एक्सुडेशंस को जनरली हम गमोसिस बोल देते हैं। बट जब कभी भी गम लाइक मटेरियल या फिर स्टिकी सब्सटेंस नहीं होगा तो उसके लिए क्या है आपका, ब्लीडिंग नाम है उसका। अब कई बार क्या होता है, जब बैक्टीरिया का इंफेक्शन होगा तो आपको क्या देखने में मिलता है, बैक्टीरिया का ऊज देखने को मिलता है, जिसमें बहुत सारे आपके बैक्टीरिया होंगे। उसको आप ड्रॉप की फॉर्म में देख सकते हो, बूंद की फॉर्म में, या फिर स्मीयर की फॉर्म में। स्मीयर क्या होता है, आपका स्टिकी सब्सटेंस होता है, चिपकने वाला गमी सा सब्सटेंस होता है। तो बैक्टीरिया के केस में ऊज देखने को मिलता है और जैसे वो सूख जाएगा वो पतली सी लेयर बना देगा। उस पतली लेयर को हम क्या बोलते हैं, क्रस्ट। क्रस्ट का मतलब ही क्या होता है, एक लेयर, मतलब कि पपड़ी से बना देगा, उसको हम क्या बोल देते हैं, क्रस्ट बोल देते हैं। तो ये पढ़ा हमने एक्सुडेशंस के बारे में, और ये फोटो है जहां पे आपको एक्सुडेशन देखने को मिल रही है। चलिए आगे बढ़ने से पहले आपको सबसे पहले कुछ क्वेश्चन पूछ लेंगे हम, उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। तो अभी हमने एक्सुडेशन के बारे में पढ़ा, एक्सुडेशन का दूसरा नाम क्या है? अभी हमने पढ़ा कि एक्सुडेशन क्या है, तो एक्सुडेशन का दूसरा नाम क्या है, एक्सुडेशन को हम क्या बोलते हैं, और ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो एक्सुडेशन अभी हमने पढ़ा कि उसमें क्या है, गम लाइक मटेरियल क्या है, एक्सक्रीट हो रहा है, वहां से निकल रहा है, सिक्रीट हो रहा है, सॉरी, तो उसको हम क्या बोलते हैं। तो एक्सुडेशन का दूसरा नाम आपने अभी बताना है। मैं अभी चेक करती हूँ कि क्या आपके कमेंट्स आते हैं, उसके बाद में आगे पढ़ेंगे। ठीक है, गमोसिस बोलते हैं, बिल्कुल सही बोला आपने कि एक्सुडेशन का दूसरा नाम क्या है, गमोसिस है। अब दूसरी चीज आपने बतानी है कि एक्सुडेशन में जब भी गम नहीं निकलेगा, रेजिन नहीं निकलेगा, तो उसको हम क्या बोलेंगे? जब आपके रेशे या फिर रेजिन नहीं होगा तो उस सिम्टम को हम क्या बोलेंगे, वो आपने मुझे बताना है। एक तो हमने गमोसिस पढ़ा, दूसरा आपने मुझे बताना है कि जब भी एक्सुडेशंस में आपके गम लाइक मटेरियल नहीं निकलेगा, रेजिन नहीं निकलेगा, तो उसको हम क्या बोलते हैं, वो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है।
कि जब भी आपके एक्सुडेशन में गम लाइक मटेरियल नहीं होगा उसको बोलते हैं bleeding. B L E E D I N G. जब भी आपके एक्सुडेशन में रेजिन नहीं होंगे, रेशे नहीं होंगे या फिर गम लाइक स्टिकी सब्सटेंस नहीं होगा, तो उस केस में हम एक्सुडेशन को क्या बोल देते हैं, ब्लीडिंग बोल देते हैं। इसका आंसर ये था। चलिए ठीक है, बहुत सारे लोगों के भी आंसर्स आ गए हैं अभी इससे रिलेटेड। अब इसके बाद में जो हम पढ़ने वाले हैं वो है स्क्रोशिया, कि स्क्रोशिया क्या होता है। अब देखो स्क्रोशिया क्या है, बेसिकली डॉर्मेंट माइसीलियम है। डॉर्मेंट का क्या मतलब है कि वो एक्टिव नहीं है, इनएक्टिव है। जो आपका इनएक्टिव है मतलब कि वो क्या है, एक्टिव नहीं है, उसको हम क्या बोल देते हैं, जो डॉर्मेंट माइसीलियम है उसको हम स्क्रोशिया बोलेंगे। पर वो माइसीलियम कैसा होगा ये मैटर करता है। हार्ड माइसीलियम होगा और कॉम्पैक्ट होगा। जो आपका कॉम्पैक्ट हार्ड माइसीलियम होगा और डॉर्मेंट होगा जो फंगल माइसीलियम, उसको हम क्या बोलते हैं, स्क्रोशियम बोल देते हैं। अब ये जो आपके स्क्रोशिया हैं इसकी शेप आपकी वेरी कर सकती है, साइज वेरी कर सकता है, मतलब कि हो सकता है छोटा सा मस्टर्ड के दाने की तरह हो, सरसों के दाने की तरह छोटा साइज हो, या फिर बड़ा सा हॉर्न लाइक बॉडी हो। अब स्क्रोशिया के बारे में एक चीज है कि ये हमेशा डार्क कलर्ड होते हैं, मोस्टली डार्क कलर्ड होते हैं। तो ये आपका स्क्रोशिया है जो बेसिकली क्या है, compact hard mass of dormant fungal mycelium. इसको हम क्या बोल देते हैं, स्क्रोशिया बोल देते हैं। इस फोटो में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या है, स्क्रोशिया बने हैं और ये बेसिकली क्या है, डार्क कलर्ड होते हैं मोस्टली। अब उसके बाद में जो सिम्टम है स्क्रोशिया के बाद में स्कॉर्च। स्कॉर्च का मतलब क्या होता है, बर्न्ट। बर्न्ट का क्या मतलब हुआ कि जली हुई, झुलसी हुई अपीयरेंस देगा। तो स्कॉर्च में क्या होता है, जो भी आपका टिश्यू है आपको उसको देख के लगेगा कि वो जल गया है, वो बर्न्ट है। क्यों हो जाएगा वो? क्योंकि आपकी या तो इन्फेक्शन होगा किसी भी पैरासिटिक एजेंट का, या फिर क्या होगा, अनफेवरेबल कंडीशंस होंगी। आप इस फोटो में देख सकते हैं कि ऐसे लग रहा है कि पूरी की पूरी चीज जल गई है, झुलस गई है, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, स्कॉर्च बोल देते हैं उसको हम। तो आज के लेक्चर में हमने ये बेसिक टर्मिनोलॉजी पढ़ी, powdery mildew, downy mildew, rust पढ़े, स्मट पढ़े हमने, अभी स्कॉर्च के बारे में पढ़ा, स्क्रोशिया के बारे में पढ़ा। अब थोड़े से आपसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाएं। स्मट का क्या मतलब होता है? अभी हमने पढ़ा कि स्मट कैसा पाउडर है, किसकी तरह दिखता है, वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि स्मट आपका कैसा दिखता है। और उसके अलावा अगर आपके कुछ डाउट्स हैं तो वो भी आप पूछ सकते हैं आज के लेक्चर से रिलेटेड। पर उससे पहले आपको कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि स्मट क्या होता है, स्मट किसकी तरह दिखता है, कैसा पाउडर है।
तो वो मैं आपका कमेंट सेक्शन में चेक करती हूँ कि आपने क्या उसका आंसर दिया है कि स्मट किसकी तरह दिखता है। चलिए आपके आंसर आ गए हैं कि स्मट कैसा है, चारकोल लाइक पाउडर है, चारकोल की तरह आपको वो दिखाई देता है, वो आपका स्मट होता है। इसके अलावा अगर कुछ भी आपके डाउट्स हैं तो आप पूछ सकते हैं। अभी भी जो आज हमने लेक्चर पूरा पढ़ा है डिफरेंट सिम्टम्स के जो हमने कैटेगराइजेशन की है उससे रिलेटेड, जो भी हमने क्लासिफिकेशन पढ़ी है उससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप फिर से पूछ सकते हैं आज के लेक्चर से रिलेटेड। उसके बाद में हम नेक्स्ट कंटिन्यू करेंगे, जो हमारे सिम्टम्स बच जाते हैं, जैसे मोज़ेक है, मॉटल है, वो जितने भी सिम्टम हमारे बच जाते हैं उसको हम कवर करेंगे इसके बाद में। तो आज के लेक्चर से रिलेटेड अगर कुछ भी आपका क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं, उसके बाद में हम नेक्स्ट करेंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि स्कॉर्च और मिनरल डेफिशिएंसी के आपके जो सिम्टम्स है उसको हम कैसे पहचानते हैं। तो देखिए स्कॉर्च क्या है, फंजाई की वजह से भी हो सकता है, बैक्टीरिया की वजह से भी हो सकता है, या फिर अनफेवरेबल कंडीशन की वजह से भी हो सकता है। तो जो आपके सिम्टम्स हैं इसके लिए सॉइल टेस्टिंग की जाती है। जब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आपकी सॉइल में कौन-कौन से मिनरल्स प्रेजेंट हैं या फिर कौन-कौन से मिनरल्स वो लैक कर रहे हैं, आप एग्जैक्ट रीजन नहीं बता सकते हो कि प्लांट में ये प्रॉब्लम किस वजह से आई है। इसीलिए क्या है, आप सबसे पहले क्या करोगे, उसके लिए सॉइल टेस्टिंग करोगे। इसके अलावा किसी का कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। स्क्रोशिया बेसिकली डॉर्मेंट मास है, जो आपका डॉर्मेंट माइसीलियम है, माइसीलियम का मास है जो हार्ड है और कॉम्पैक्ट है। बेसिकली ये क्या है, माइसीलियम है जो इनएक्टिव है, जो एक्टिव फॉर्म में नहीं है, उसको हम स्क्रोशिया बोल देते हैं। और मोस्टली ये डार्क कलर्ड होते हैं। ये जो क्लिस्टोथीशिया का क्वेश्चन पूछा गया है कि कैसे बनते हैं, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे जब हम बाकी फ्रूटिंग बॉडीज पढ़ेंगे, सेक्सुअल फ्रूटिंग बॉडीज और एसेक्सुअल फ्रूटिंग बॉडीज पढ़ेंगे, उस टाइम पे हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि ये क्या होता है और क्या इसमें प्रेजेंट होता है, कैसे बनता है। डाउनी मिल्ड्यू के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि डाउनी मिल्ड्यू में क्या है, जो आपका लीव है, जो आपकी लीव्स हैं उसके नीचे वाली सरफेस पे क्या होगा, स्टिकी ग्रोथ आ जाएगी। मतलब कि जो फंगस है वो बिल्कुल उसके साथ चिपक के रहता है, जैसे कि डाउनी फेदर्स होते हैं बर्ड के जो स्किन के साथ में बिल्कुल चिपके रहते हैं, वैसे ही फंगस जो लीव्स के नीचे वाला, नीचे वाला पोर्शन है उस पर चिपक के रहता है, टाइटली स्टिक करके रहता है। और ऊपर सरफेस पे क्या है, पेल येलो हमें सिम्टम देखने को मिलते हैं लीव्स के। ठीक है, तो आज के लेक्चर के लिए इतना सफिशिएंट है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में जो बचे हुए सिम्टम्स हैं उसको कवर करेंगे। That's all for today. I hope आपको चीजें समझ आई होंगी। Thank you so much. Thank you.